स्वागत है आप सबका फिर से एक नई video में। गाइस, आज का हमारा Topic है thrombophob gel के ऊपर। ये जेल कब यूज़ करते हैं, किस कंडीशन में यूज़ की जाती है और इस जेल का प्राइस, प्रिकॉशन, साइड इफ़ेक्ट और यूज़ करने का सही तरीका, यानी इसे अप्लाई कैसे करना है, ये सारी इन्फॉर्मेशन आज हम इस video में बहुत ही अच्छे से जानने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के video स्टार्ट कर लेते हैं और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल video आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए video स्टार्ट कर लेते हैं। Thrombophob gel Zydus Cadila company के द्वारा बनाया जाता है और 20 ग्राम का ये जेल होता है जिसका एम आर पी एक सौ पैंतालीस रुपये होता है। और इसके अंदर दो साल्ट होते हैं, बेंजिल निकोटिनेट जो टू एम जी में होता है और हिपेरिन ये फिफ्टी आई यू में होता है। इसके बेनिफिट्स की बात की जाए तो थ्रोम्बोफोम कॉम्बिनेशन ऑइंटमेंट है जो थ्रोम्बोफ्लेबाइट्स के ट्रीटमेंट में यूज़ की जाती है। मतलब कि वीन में ब्लड क्लॉट के कारण सूजन आ जाना या फिर इन्फ्लामेशन हो जाती है, उसको ठीक करने के लिए इस ऑइंटमेंट को यूज़ किया जाता है। फॉर एग्जांपल, हमने किसी पर्सन के कैनोला लगाया है, कैनोला आउट लगने की वजह से या फिर कैनोला को तीन चार दिन हो गए और उसको जब निकाला तो वहाँ पर स्वेलिंग आ गई, सूजन आ गई या लाल चकत्ते हो गए या फिर लाल निशान हो गए, नीले निशान हो गए, इन सबको ठीक करने के लिए thrombophob ointment को यूज़ किया जाता है। ये ointment कैनोला की वजह से आई स्वेलिंग को या सूजन को या लालपन वगैरह जो भी आ गया है उसको पूरे तरीके से ठीक करती है। इसी तरह किसी पर्सन को इंजेक्शन लगाया है, इंजेक्शन रिएक्शन कर गया या इंजेक्शन सही तरीके से नहीं लगा है, जिसकी वजह से इंजेक्शन जहाँ पे लगा है वहाँ पे गांठ बन गई या फिर स्किन पर रैशेज से हो गए, सूजन आ गई, ऐसे में भी इस ointment को यूज़ किया जाता है। ये ointment सूजन के साथ साथ दर्द को भी कम करती है। तो इंजेक्शन की वजह से गांठ बनना या सूजन आ जाना, नीले निशान हो जाना, इस चीज़ को कवर अप करने के लिए thrombophob ointment को यूज़ किया जाता है। तो ये थे इसके कुछ बेनिफिट्स। अब हम जान लेते हैं प्रिकॉशंस, यानी आपने इस ointment को लगाने से पहले किन किन बातों का ध्यान रखना है। इस ointment को एक्सटर्नल यूज़ करना होता है, स्किन पर यूज़ करना होता है, स्किन के अंदर नहीं यूज़ करना होता है और इसे खाना नहीं है। ये ointment है जिसे स्किन के ऊपर अप्लाई करना होता है। और गाइस, इस क्रीम को लगाने के बाद जहाँ पर ये क्रीम लगी है वहाँ पर थोड़ा जलन हो सकती है, तो आपने घबराना नहीं है, हल्की फुल्की जलन हो सकती है। अगर ये जलन दो चार मिनट के अंदर ही ठीक हो जाती है तो आप इसे स्किन पर लगाकर रख सकते हैं। लेकिन अगर ये दो चार मिनट के बाद भी जलन कम नहीं हो रही है, फिर आप इस क्रीम को वॉश कर सकते हैं, हटा सकते हैं। हो सकता है ये क्रीम किसी पर्सन को सूट ना आए, हो सकता है ये क्रीम किसी पर्सन को सूट ना आए, तो ऐसे आप इसे चेकआउट कर सकते हैं। और ज़्यादा क्वांटिटी में भी आप इस क्रीम को ना लगाएं, ज़्यादा क्वांटिटी में लगाने पर भी साइड इफ़ेक्ट आ सकता है।
तो ये थे इसके कुछ कॉमन प्रिकॉशंस। अब हम जान लेते हैं साइड इफ़ेक्ट के बारे में। कॉमन साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो बर्निंग, इरिटेशन, इचिंग, यानी जहाँ पे इस क्रीम को लगाया वहाँ पे जलन हो सकती है या एलर्जी वगैरह हो सकती है, अगर किसी पर्सन को सूट ना आई, इस तरह का कॉमन साइड इफ़ेक्ट एक आध पर्सन को कभी-कभी आ सकता है। अब हम लास्ट में जान लेते हैं इस क्रीम को अप्लाई कैसे करना होता है। तो देखिए गाइज, सबसे पहले हैंड अच्छे से वॉश करने होते हैं। उसके बाद जहाँ पर इस क्रीम को लगा रहे हैं वो अफेक्टेड एरिया पूरे तरीके से क्लीन होना चाहिए, साफ़ होना चाहिए। वहाँ पर पानी या फिर पसीने की वजह से गीला नहीं होना चाहिए। उसके बाद हल्के हाथ से इस क्रीम को लगानी है और दो से तीन मिनट तक हल्के हाथ से ही मसाज करनी है। बस इस तरीके से इस क्रीम को अप्लाई करना होता है। सुबह में आप इसको लगा सकते हैं, शाम में भी लगा सकते हैं, दिन में दो या तीन बार इस ointment को लगा सकते हैं। तो दोस्तों ये थी thrombophob cream की कुछ जानकारी। इसी तरह की video देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।